शॉपिंग शॉपिंग का नाम सुनते ही सभी खुश हो जाते हैं, क्योंकि शॉपिंग करना सभी को अच्छा लगता है। शॉपिंग करने के लिए Mall में जाएं तो वो तो सोने पे सुहागा हो जाता है। Mall अब आम लोगों के जीवन का अहम हिस्सा बन चुके हैं। Mall वो जगह है जहां आप शॉपिंग करने के साथ साथ मूवी देखकर टाइम पास कर सकते हैं। दोस्तों के साथ पार्टी का मूड बने तो food court में बैठकर आराम से खा पी सकते हैं। बस लोगों की इन्हीं ज़रूरतों को देखते हुए शहरों में मॉल्स की संख्या बढ़ती जा रही है। चलिए, ये तो बात हुई आम लोगों की ज़रूरत और मॉल्स की, पर क्या आपने कभी सोचा है कि अधिकतर मॉल्स में सिनेमाघर और food court top floor पर ही क्यों बनाए जाते हैं? आखिर क्या वजह है कि सिनेमाघर और food court नीचे या फिर बीच वाले फ्लोर पर क्यों नहीं बनाए जाते? Mall में अगर किसी व्यक्ति को कुछ खाना पीना है या फिर मूवी देखनी है तो उसे टॉप फ्लोर पर ही जाना पड़ता है। ऐसा इसलिए ताकि थिएटर और food court की ओर जाते लोगों की नज़र मिड फ्लोर पर स्थित आउटलेट्स और दुकानों पर पड़े। इसके बाद वो लोग वहां जाएं और कुछ ना कुछ खरीद कर ही बाहर निकलें। दरअसल ये एक तरह की मार्केटिंग स्ट्रेटजी है जो खास तौर पर उन लोगों के लिए बनाई जाती है जो शॉपिंग करने में दिलचस्पी नहीं रखते। Mall के टॉप तक पहुंचते पहुंचते लोग आउटलेट्स की ओर अट्रैक्ट होते हैं। इसके बाद ना चाहते हुए भी कुछ ना कुछ खरीद ही लेते हैं। ऐसा हम सबके साथ होता है। अक्सर हम Mall जाते हैं लेकिन वहाँ से कुछ ना कुछ खरीद कर ही लौटते हैं। बस इसलिए सिनेमाघर और food court top floor पर ही होते हैं। तो समझ गए ना, ये सब मार्केटिंग स्ट्रेटजी होती है जो कि ग्राहकों को लुभाने के लिए बनाई गई है। अगली बार Mall जाना तो याद रखना।